सो, सभी प्रिय विद्यार्थियों को ढेर सारा नमस्कार। My self doctor Mukesh Kumar और स्वागत है आपका हमारे फोरम MKS चैनल में। सो, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, नीट वालों के लिए एक साथ डबल महत्वपूर्ण सूचना यहाँ पे जारी हो चुकी है, जो आपके लिए अच्छी रहने वाली है। चलिए वन बाय वन करके देख लेते हैं। जैसा कि पहले तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, ये हाल ही में यहाँ पर लेटेस्ट अपडेट जारी हुआ है, हर एक जिले में मेडिकल कॉलेज। जी हाँ बिल्कुल, अभी हम आपको दिखाएंगे पूरा अपडेट। यहाँ पर हर एक जिले में, प्रत्येक जिले में एक सरकारी मेडिकल कॉलेज, यहाँ पर आप गौर करके देखिए। तो चलिए इसका पूरा अपडेट देख लेते हैं और इसी के साथ ये भी आप यहाँ पर देख लीजिए, जहाँ पर साफ साफ मेंशन किया हुआ है कि मेडिकल की पढ़ाई कर रहे छात्रों के लिए जरूरी खबर, बिना इसके पास किए नहीं कर सकते प्रैक्टिस। तो ये आपको क्या पास करना होगा, कैसे करना होगा, ये क्या है, ये नया नियम बनाया है सरकार ने और जिसका नाम है NEXT। तो इसको भी हम समझाने वाले हैं। तो पहले तो यहाँ पर हर जिले में जो सरकारी मेडिकल कॉलेज बने हैं वो कहाँ पर बने हैं देख लो आप। MBBS 8 नए सरकारी मेडिकल कॉलेज को मंजूरी यहाँ पर मिल चुकी है। बढ़ेगी MBBS की 800 सीटें आपके अपने स्टेट में, और वो है तेलंगाना। तेलंगाना सरकार ने राज्य में 8 नए सरकारी मेडिकल कॉलेज स्थापित करने के आदेश जारी किए हैं, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। इससे कट ऑफ कम जाएगा नीट वालों का। इसके बाद तेलंगाना देश का एकमात्र ऐसा राज्य बन जाएगा जहां पर प्रत्येक जिले में एक सरकारी मेडिकल कॉलेज हो जाएगा। अभी वहां पर क्या है, 8 मेडिकल कॉलेजों की थोड़ी सी कमी है और वो 8 बन जाएंगे तो हर डिस्ट्रिक्ट में, हर जिले में गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज होगा। जैसा कि ब्रीफली यहाँ पर आप देख सकते हो, राज्य में 33 जिले हैं। जिन जिलों में नए मेडिकल कॉलेज की स्थापना को मंजूरी दी गई है उनमें आओ, जोगुलंबा और गढ़वाल और आपका मोलुंगू, वारंगल, मेदक, यद्रादि ये नाम रहने वाले हैं। ये जिले आपके शामिल है। यहाँ अगले शैक्षणिक सत्र में कक्षाएं शुरू हो जाएगी और प्रत्येक कॉलेज में MBBS की हंड्रेड हंड्रेड सीटें होने वाली है। नए सरकारी मेडिकल कॉलेज की स्थापना से राज्य में सरकारी संस्थाओं के अंतर्गत MBBS सीटों की संख्या में उल्लेखनीय वृद्धि है। 2014 में जब तेलंगाना का गठन हुआ था, सरकारी कॉलेजों में केवल 850 MBBS सीटें थी, जो अब बढ़कर 3790 हो गई है। और सरकारी विज्ञापन में कहा गया है कि 8 नए मेडिकल कॉलेज शुरू होने से 800 और सीटें ऐड हो जाएगी। इससे सरकारी मेडिकल कॉलेज में कुल बढ़कर 4590 सीटें हो जाएगी। अब यहाँ पर एक नया नियम आ चुका है आपका NEXT का। अब ये क्या है, यहाँ पर देखिए, एमबीबीएस की पढ़ाई को लेकर नया अपडेट जारी है। एमबीबीएस की पढ़ाई करने वाले या कर रहे छात्रों के लिए एक अहम जानकारी है कि छात्र 2020 के बैच से हैं, उन्हें अब एनएमसी की एनईएक्सटी परीक्षा को पास करना होगा। बिना इसके के एमएस और एमडी नहीं कर पाएंगे। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर ये क्या होता है? एमएस होता है जब आपका एमबीबीएस कंप्लीट हो जाएगा, फिर आप सर्जरी के लिए जो कोर्स करते हो उनको बोलते हैं पीजी में, ठीक है। और एमडी के लिए जो फिजिशियन बनना चाहेंगे आप एमबीबीएस के बाद, वो होता है एमडी। इसके अलावा जो भी छात्र बाहर से बाहर किसी भी मेडिकल कॉलेज से एमबीबीएस करते हैं तो उन्हें भारत में प्रैक्टिस करने के लिए इसे पास करना होगा। तो ये कुछ नए नियम है। बाकी मैं यही कहूँगा कि सरकार ने यहाँ पर हर ज़िले में मेडिकल कॉलेज बना के बहुत अच्छा काम किया और मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि ये राजस्थान में भी होना चाहिए, एमपी में भी होना चाहिए, यूपी में भी होना चाहिए। सपोर्ट करो गाइज, ताकि हम यहाँ पर जो आपके स्टेट है वहाँ पर भी ऐसा नियम लागू करवा सके। तो टेलीग्राम को सपोर्ट करो, वहाँ पर रिट्वीट कैंपेन चलाएंगे, लिंक नीचे दे रखा है उसका। और जिनको 2024 के लिए तैयारी करनी है तो नया बैच स्टार्ट है mks academy पर। सो बेसिकली आपको MKS academy application download करना होगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और यहाँ से 799 का कोर्स ज्वाइन करके आप डॉक्टरों की टीम के द्वारा तैयारी कर सकते हो घर बैठे और सिलेक्शन पा सकते हो।